उन्नाव के पूर्वा स्थित एक निजी स्कूल में खड़ी वैन में संदिग्ध परिस्थितियों में आग लग गई। इस दौरान पास में खड़ी एक बाइक भी आग की चपेट में आ गई और दोनों वाहन धू धू कर जलने लगे। इससे स्कूल में पढ़ रहे बच्चों में अफरा तफरी मच गई। वहीं आग की सूचना पर पहुंचे दमकल कर्मी ने आग पर काबू पाया, जबकि गनीमत रही कि घटना में कोई जनहानि नहीं हुई। दरअसल पूर्वा मौरावा मार्ग स्थित सिटी मॉडर्न स्कूल में सुबह दस बजे परिसर में खड़ी वैन में एल पी जी सिलेंडर लगा था। तभी अचानक वैन में संदिग्ध परिस्थितियों में आग लग गई। इस दौरान पास में खड़ी एक बाइक भी आग की चपेट में आ गई और दोनों वाहन धू धू कर जलने लगे। वहीं लपटे देखकर स्कूल में मौजूद शिक्षकों और छात्र छात्राओं में हड़कंप मच गया। इस दौरान सूचना पर पहुंचे दमकल कर्मियों ने सबसे पहले सीढ़ी लगाकर स्कूल की स्कूल की दूसरी मंजिल पर स्थित कक्षाओं में पढ़ रहे छात्र छात्राओं को रेस्क्यू कर बाहर निकाला। इसके बाद परिसर में जल रही वैन और बाइक को बुझाया गया। वहीं आग लगने का कारण स्पष्ट नहीं हो सका है। सी ओ पूर्वा दीपक सिंह ने बताया कि हादसे में किसी भी छात्र और शिक्षक को कोई चोट नहीं आई है। सभी को सकुशल निकाल लिया गया है। आग किन कारणों से लगी है, इसकी जांच कराई जा रही है।
आज दिनांक दस नवंबर दो हज़ार तेईस को सुबह करीब दस से साढ़े दस बजे के बीच में थाना पुरवा क्षेत्र अंतर्गत कस्बा पुरवा में स्थित न्यू सिटी पब्लिक स्कूल में खड़ी के परिसर में खड़ी ओमनी वैन कार में अज्ञात कारणों से आग लग गई, जिसमें तुरंत फायर ब्रिगेड और थाना पुरवा के स्थानीय पुलिस बल द्वारा पहुंचकर मौके पर आग को बुझा दिया गया है। सभी बच्चे सुरक्षित हैं।